हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपुन टॉपिक लेक्या ही हूँ क्या आप भी खाते हैं चावल तो छेलने पड़ेंगे ये नुकसान आईए जानते हैं इसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगे ज़्यादा चावल खाने से होने वाले नुकसान के बारे में क्या आप भी ज्यादा चावल खाना पसंद करते हैं तो आप ठहर जाए क्योंकि इससे आपकी सिहत को नुकसान हो सकता है चावल लगबग हर कोई खाना पसंद करता है लोग भले ही रात को चावल अवाइट कर देते हो लेकिन दो बहर के समय चावल तो जैसे उनकी फेवरिट डिस होती है चावल खाने से पेट तो भर जाता है लेकिन भूग भी बार बार लगने लगती है ज्यादा मात्रा में चावल का सेवन करने से शरीर को कई तरह के नुकसान भी पहुँचते हैं अगर आप भी ज्यादा चावल का सेवन करते हैं तो इससे होने वाले नुकसान के बारे में जान ले तो आईए जानते हैं ज्यादा चावल खाने से होने वाले नुकसान के बार जाता है नमबर दो मोटापा पक्के हुए चावल में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बहुत अधिक होती है जो वजन बढ़ाने का काम करती है नमबर तीन ओवर इटिंग वैसे तो चावल खाने से पेट बहुत जल्ब भर जाता है और यह आसानी से पच्छ भी जाता है ले परीर को जारूरी विटमिन्स और न्यूट्रियंस नहीं मिल पाते हैं तो जादा चावल खाना इसलिए अवोइड करना चाहिए नमबर पांच कमजोर हड्डियां सफीच चावल में विटमिन सी की मात्रा कम होती है जिसके वज़े से हड्डियों को कोई भी फाइदा नहीं हो पाता है नमबर छे पाचन सक्ति में प्राब्लम सफीच चावल में फाइबर्स की मात्रा काफी कम होती है इनको ज्यादा मात्रा में खाने से पाचन शक्ति कमजोर होती है इन सभी समस्याओं से बचने के लिए आप कम से कम चावल का इस्तमाल करें क्योंकि इनका ज्याद ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल रून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उप्चारों के साथ जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं तब तक के लिए फिट रहें हल्दी रहें खुश रहें थैंक्यू